भाई अपनी रेलियों में जाते हैं और जातें के कहते हैं कि जो लोग CAA का विलोग कर रहे हैं वो नहीं चाहते हैं कि परोशी देश के अर्फ संखट गर हिंदुओं को नागरिक्ता दी जाए पर्टेक्शन की परवानव यही तया कर लेते हैं बोलिए आप लोग इस देश में किसी को नागरिक्ता देने के खिलाफ हैं हाथ उताके बोलिए इसे नहीं चलेगा मीडियो बना लीजेगा मीडिया वाले सब लोग देख लीजिए हम लोग किसी को नागरिक्ता देने के खिल आप नहीं हैं किसी का नागरिक्ता का पिरोज नहीं कर रहे हैं असल सवाल क्या है असल सवाल यह है कि सी एनार्सी के नौटंकी के नाम पर आप जो इस देश के नागरिकों को परेशान करना चाहते हैं हम उसका पिरोज कर रहे हैं और करेंगे कितना दमन में तेरे देख लिया है देखेंगे कि हमारे पुर्खों ने अंगरेजयों के साथ बट करके चाहे पर चर्चा नहीं किया था हमारे पुर्खों ने इस देश की आजादी के लिए अपनी जानदवाई थी आज भी हमारे पडिवार के बच्चे सीमाओं पे जा करके राइफल थांगे पे इस देश की सुरच्छा कर रहे हैं हमसे देश भक्ति का पुड़मान को तुमानते हो बैवान कहीं के मेरे घर्से मेरे घर्से मेरे भाई ने सहादग दी है और हमको मालूम है आज कोई पुछने वाला नहीं है आप एक साथ हो गए है उन रिपोर्टों को उठाब के देख लीजिए आज तक ये नहीं तया हो पाया है कि RDX कहां से आया किसकी नापरवाही की बज़से लोगों की जान गई और ये सवाल देश के जवान पूछ ना सके देश के नौजवान पूछ ना सके इसलिए रोज उनको नए मुद्वे में उन्जा दिया जाता है कहते हैं न कि आप जादूगर का गिली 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 पंपं छू सुने में रहे तब तक वो डिपा बदल दिया आप लोग गाव ग्राम के लोग हैं खेती किसानी करने वाले परिवार से आते हैं हम गईया को जब गोटी खिलाना होदा है न तो हरियर हरियर घास उसको दिखाते हैं अग गईया जब आ करती है तो घास देने की बज़ा उसमें तितका गोटी उसके मुह में दे देते हैं ये जब जब इस देश के नौजवान रोजगार मांते है जब इस देश के नौजवान अपने पनरह लाग का हिसाब मांते है जब इस देश के नौजवान ये सवाल करते है कि नोट बंदी के बाद आपने कहा था कि काला धन वापस आ जाएगा आपने कहा था कि आतंकवाद की घटने रुख जाएगी आपने कहा था कि नकसलवाद की घटने रुख जाएगी ऐसा रुका है कि आजकल देवेंदर सिंग नाम के एक पुलिश ओफिचर से आगंगवादियों को दिल्ली आने के लिए लिफ्ट लेना पड़ा था उसके उपर ये देश द्रों का मुकदमा नहीं करते हैं लेकिन जो इस्कूल के आज साल और दस साल के बच्चे हैं उनके उपर देश द्रों का मुकदमा कर दिया गया है डॉक्टर कफील खान इस देश के इस राच के स्वास्त मंत्री को यह फुर्सक नहीं थी कि जब मुझब फटपूर में नौनिहाल चंकी बुखान से मर रहे थे तो उनकी जागर के सेवा करें उनकी देखरेक करें डॉक्टर कफील आगर के केम लराते हैं मुझब फटपूर के नौनिहाला का इनाच करते हैं मुख्ट में आज डॉक्टर कफील को बहुत तर गंटे हो गया है जमालत भी रही है लिकम उनको जेश सिर्वार में यह लिया है खबरों में बने रहने के लिए फोरम फोर को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पानी के लिए बेल आइकन दबाएं